नागिन सिक्स में बड़ा ट्विस्ट आने वाला है, सेट से बड़ी खबर आई है, उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता भी दिया। तो चलिए अब आपको थोड़ी और इन्फॉर्मेशन देते हैं जो मेरे हाथ लगी है। आप देख रहे हैं Fifafooz, में हूं आपकी होस्ट दोस्त वेदांगी करने। वेल, आपको मैंने पिछले ही वीडियो में बताया कि किस तरीके से नागिन सिक्स में आने वाले एपिसोड में हमें दिखाई देगा कि जैंग के साथ महक और उर्वशी जो है केदारनाथ जाते हैं, देश को बर्बाद करने का प्लान उनका होता है। जहाँ पे बड़ी मीटिंग होने वाली है वहाँ पे जाके कुछ धमाका करने की बात करते हैं। वहाँ पे रीम भी जाती है और एक इंसान को देखती है, उसे लगता है ये ऋषभ जैसा दिखता है। जब वो करीब जाके देखेगी तो वो ऋषभ ही होगा। लेकिन आखिर ऐसी कौन सी बड़ी वजह हुई होगी जिसके चलते आ, ऋषभ अपने प्यार अपनी बीवी से दूर है? तो चलिए आपको इसके बारे में बताते हैं। अभी तक ये कहानी जा रहा है कि क्या रीम जो है विलन है या फिर अच्छी है, क्योंकि वो अपनी माँ के साथ तो है, महक के साथ है, वो पसंद नहीं करती Pratha को, वो भी है, लेकिन उसने कभी भी Pratha को मारने की कोशिश नहीं की, उसने कभी भी ऋषभ को मारने की कोशिश नहीं की। वो क्रिमिनल या फिर एक एक बुरी इंसान नहीं है, शायद उसे जेलसी होगी। लेकिन अभी आ, अगर ऋषभ को देख लेती है केदारनाथ में रीम, तो क्या वो जाकर अपनी माँ को बता देगी, उर्वशी को बता देगी, या फिर आ, वो ऋषभ को हेल्प करेगी और वापस अपने घर लेकर आने में, you know, घर लेकर आने की कोशिश करेगी? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बट जहां तक मैं देख पा रही हूँ कि आखिर क्यों ऋषभ छुप के बैठा है, तो ऋषभ जो है देख लेता है कि अब तो है आ, शादी हो चुकी है, Pratha हो कियारा हो, बड़ा कंफ्यूज होता है कि ये Pratha थी कियारा थी कौन था वो जो शादी के रात बात हुई। तो he is like अगर इसने आरपी के साथ ऑलरेडी शादी कर ली, आरपीएस के साथ ऑलरेडी शादी कर ली है, तो फिर वो जाके क्या ही करेगा। तो उसका दिल टूट जाता है। He is like ठीक है जाने दो, you know it's better कि मैं यहाँ पे हूँ। उसे पता चलता है कि वो इंस्पेक्टर विजय और महक की बातें सुनकर उसको पता चल जाता है कि Pratha इनोसेंट थी, Pratha ने कुछ भी नहीं किया था और Pratha को इन लोगों ने फ्रेम किया। तो ऋषभ जो है शायद सारी मोह माया वाला दुनिया छोड़ना चाहता है, पैसे, धन, दौलत, शोहरत, परिवार सब छोड़ के अकेले खुद से रहना चाहता है, इसीलिए वो अपने पापों का प्रायश्चित करने के लिए केदारनाथ आ गया होगा। इस तरीके से हो सकता है। उसे अभी तक कोई खबर नहीं होगी कि Pratha जिंदा है। गौरी ने जान तो बचाई होगी ऋषभ की, लेकिन बिफोर वो ऋषभ को बताए Pratha के बारे में बहुत देर हो चुकी होगी, ऐसा हो सकता है। So in a way what I feel is Rishabh को नहीं पता होगा कि Pratha जिंदा है, इसीलिए वो केदारनाथ में है। आपको क्या है लगता, क्या हो सकता है आने वाले एपिसोड में और कब होगा Pratha एंड ऋषभ का reunion? होपफुली बहुत जल्दी हो जाए। होपफुली इसी हफ्ते में हमें, इसी सैटरडे संडे के एपिसोड में हमें देखना मिले। इस तरीके से खबरें भी सेट से आ रही है। क्या कुछ कहना चाहोगे, कितने एक्साइटेड हो एपिसोड को लेकर? Let me know, I see you soon.